26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका bihar एवं झारखंड के छात्रों के बीच विश्वसनीय संस्थान गोल।
रुपये का ये पदयात्रा कर ले, सब चीज़ व्यवस्थित करके महिलाओं को अच्छे से उनको बुला करके उनके साथ संवाद करें, फिर भी महिलाएँ कभी इनको माफ़ नहीं करेगी।
लेकिन
क्योंकि शराबबंदी के बाद जिस तरीके से महिलाओं को प्रताड़ित किया गया है वो कभी माफ़ नहीं। अधिकारियों के इशारे पे bihar की सरकारें चल रही हैं। क्योंकि आप देखिएगा कि कभी माननीय मुख्यमंत्री जी के इर्द गिर्द ना कोई मिनिस्टर होते हैं ना कोई एमएलए होते हैं। अस्सी करोड़ लोग मुफ्त में खा रहे हैं, उनको अपना जीवन यापन के लिए भी समस्या है। उस देश के अंदर एक ऐसा भी घराना है व्यापारी का, कारपोरेट का, कि जो हल्दी लगता है, मेहंदी लगता है, बारात आ रही है, सबका लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। तो कानून बनाया कि यदि जहरीली शराब होगी और पता चल जाएगा, फिर उस दरोगा को वहाँ से डिसमिस कर दिया जाएगा, वैसे लोगों को फांसी की सज़ा दी जाएगी, जो जहाँ पे शराब, जहरीली शराब या फिर अनऑथराइज तरीके से शराब मिलेगा उनका घर सील कर दिया जाएगा। फिर इतना ढिलाई क्यों?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। 2025 bihar विधानसभा की तैयारी है अब जो जोरों शोरों से चलने लगी है। वही बात करें तो bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar 15 दिसंबर से महिला संवाद यात्रा पर निकलने वाले हैं। वही बात करें तो नेता प्रतिपक्ष tejashwiyadav भी दूसरे चरण की यात्रा है, वो भी 15 दिसंबर से ही शुरू करने वाले हैं। इस बात करने के लिए हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक है प्रतिमा दास मैम। महिला संवाद यात्रा पर निकल रहे हैं सीएम, कैसे देख रहे हैं?
देखिए, सीएम साहब को अब ऐसा लग रहा है कि उनका जनाधार खिसकते जा रहा है, इसलिए वो महिला का ही अब उनका एक आसरा रह गया। और पहले भी महिलाओं के ही बल पे वो चुनाव जीतते आए हैं, लेकिन विगत कुछ वर्षों में शराबबंदी के बाद जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी का ग्राफ गिरा है और महिलाओं का मोह भंग हुआ है, इससे वो काफ़ी घबराए हुए हैं और परेशान हैं। क्योंकि जिस तरीके से भी 2025 का इलेक्शन है, सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी और सुरक्षा। बार बार ये लोग बोलते हैं कि जंगल राज, जंगल राज, लेकिन जंगल राज से भी बदतर स्थिति होते जा रही है bihar की। जिस राज्य में पुलिस प्रशासन के लोग सुरक्षित नहीं हैं, कहीं देखिए कि वो रेड करने जाते हैं तो वहाँ पे लोग हमला कर देते हैं। मोतिहारी का मामला है, दो चार दिन पहले का जब सदन चल रहा था उस टाइम में ही मरीन ड्राइव ये आपको अटल पथ पे कुछ लड़कों ने शराब के नशे में पुलिस को कुचलने की कोशिश की। तो भाई इतना हिम्मत, इतनी ताकत अपराधी ला कहाँ से रहे हैं। रही बात शराबबंदी की,
लेकिन अब सुशासन पर सवाल खड़े कर सुशासन बाबू सरकार कहा जाता है।
देखिए कहने के लिए तो निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी का जो पहला कार्यकाल रहा है पाँच से दस तक, निश्चित रूप से अच्छा रहा है, उन्होंने काम किया है। लेकिन अब वो उनका सरकार नहीं है, सरकार चलाने वाले अधिकारी लोग हैं।
और अधिकारियों के इशारे पे bihar की सरकारें चल रही हैं। क्योंकि आप देखिएगा कि कभी माननीय मुख्यमंत्री जी के इर्द गिर्द ना कोई मिनिस्टर होते हैं, ना कोई एमएलए होते हैं, तो उनके चारों तरफ अधिकारी होते हैं और इस तरीके से परिक्रमा करते हैं। लगता है कि वो एक बयान भी यदि माननीय मुख्यमंत्री जी को देना है तो विदाउट प्रशासन के, विदाउट उन ऑफिसर के अनुमति के बिना वो नहीं दे सकते हैं। क्योंकि आप देख लीजिए, ये पाँच दिन का ही सदन रहा और बहुत से माननीय सदस्य, पक्ष और विपक्ष दोनों, उन्होंने ये कहा कि आपके सवाल से हम संतुष्ट, आपके जो हमने जो सवाल किया है उसके जवाब से हम संतुष्ट नहीं हैं। तो जवाब आ रहा है कि नहीं, बिल्कुल सब ऑल इज़ वेल है। तो अब अफसर लोग तो वही जवाब देंगे, चूँकि उनको पता है कि हमारा माननीय मुख्यमंत्री जी वही करेंगे जो हम कहेंगे। अभी आप स्मार्ट मीटर का ही ले लीजिए। स्मार्ट मीटर जनता का खून चूसने वाला एक बहुत ही घटिया किस्म का योजना है। क्योंकि यदि गरीब गुरबा लोग हैं, उनको यदि 200 का वो बिजली जलाते हैं, 200 रुपये जाके जमा करते थे, अब वो 200 रुपये पहले जमा करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं अंबानी जैसे लोगों को खजाना भरने का एक तरीका है। आप जानते हैं कि करेंट अकाउंट होता है व्यापारियों का, जो आज पैसा डालता है कल यहाँ डाला परसों वहाँ डाला, नो प्रॉफिट नो लॉस में उनको करेंट अकाउंट ये सब चलता है। तो वैसे व्यापारियों को मदद पहुँचाने के लिए स्मार्ट मीटर का ये bihar में ज़बरदस्ती लगवाया जा रहा है, ताकि हमारे जो बड़े-बड़े पूंजीपति हैं, अडानी अंबानी जैसे लोग जो नाच गाना करते हैं और उनका लाइव टेलीकास्ट होता है। bihar में क्या पूरे देश के अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी लोकसभा चुनाव के टाइम में उन्होंने कहा था कि 80 करोड़ लोगों को हम लोग क्या कर रहे हैं, मुफ्त अनाज दे रहे हैं। जिस देश के अंदर 80 करोड़ लोग मुफ्त में खा रहे हैं, उनको अपना जीवन यापन के लिए भी समस्या है, उस देश के अंदर एक ऐसा भी घराना है व्यापारी का, कारपोरेट का, कि जो हल्दी लगता है, मेहंदी लगता है, बारात आ रही है, सबका लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। तो कहीं ना कहीं गरीबों को मुंह चिढ़ाया जा रहा है। इन सब चीज़ों पर लिपापोती करने के लिए ये पदयात्रा निकाली जा रही है।
बजट भी काफ़ी है, दो सौ बावन करोड़ का बजट है महिला संवाद यात्रा का नीतीश कुमार का।
देखिए, ये तो हम तो बोल रहे हैं ना, ये अफसरों का लूट खसोट योजना है। महिला संवाद यात्रा कुछ नहीं है। वही दस ठो महिला जीविका वाली आके बैठेगी, जिसको अफसर होता नहीं है कि अपराधी पीछे से गन के बल पे बोलते यही बोलना है, तो वैसी महिलाओं को ला करके बैठाया जाता है। चूँकि एक दो बार हम भी गए हैं उस कार्यक्रम में जब हम लोग सरकार में शामिल थे, तो बैठा करके उनको वही बुलवाया जाता है जो माननीय मुख्यमंत्री जी को अच्छा लगे। लेकिन बिल्कुल स्क्रिप्टेड है, लेकिन सच्चाई उससे परे है।
यानी कि सारा काम स्क्रिप्टेड है।
इसका रिज़ल्ट जब आप देखेंगे 2025 में तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि महिलाएँ कितनी दुखी दुखी हैं, कितनी नाराज़ हैं। चाहे ये करोड़ों क्या अरबों रुपए का ये पदयात्रा कर ले, सब चीज़ व्यवस्थित करके महिलाओं को अच्छे से उनको बुला करके उनके साथ संवाद करें, फिर भी महिलाएँ कभी इनको माफ़ नहीं करेगी।
लेकिन
क्योंकि शराबबंदी के बाद जिस तरीके से महिलाओं को प्रताड़ित किया गया है, वो कभी माफ़ नहीं करेंगे।
आप तो बोल रहे हैं शराबबंदी के कारण प्रताड़ित किया गया महिलाओं को, तो लेकिन सरकार के द्वारा, मुख्यमंत्री के द्वारा कहता है कि शराबबंदी से महिलाएँ खुश हैं। bihar में जिस तरह से शराब पीते थे, हम लोग मारते थे।
नहीं शराब नहीं नहीं, शराब बंद, देखिए मद्य निषेध विभाग का कानून पहले से है, कोई नया नहीं बना है। उसमें यदि शराब लोग पीते थे, हल्ला हल्ला हंगामा करते थे, गलत जगह से बिना लाइसेंस के जो शराब बेचते थे, उन लोगों पे फाइन होती थी, सरकार का राजस्व बढ़ता था। अब माफियाओं का राजस्व बढ़ रहा है। अब माफिया इतने मजबूत हो गए हैं कि मुझे ये कहते हुए आपके चैनल के माध्यम से दिक्कत भी नहीं हो रही है और संकोच भी नहीं करेंगे। वो दिन दूर नहीं है कि माफियाओं से सदन भर जाएगा।
क्यों माफियाओं से सदन बढ़ने की बात सभी विधायक क्या माफिया जो आ रहे हैं, विधायक जो आ रहे हैं माफिया विधायक आ रहे हैं?
अब जिस तरीके से शराबबंदी के नाम पे शराब बिक रहा है, और आप पता करिए ना, बहुत से जदयू के नेता मिले, बहुत से जदयू के नेता मिले जिनका घर सील होना था, जिनका दुकान सील होना, जिनको आजीवन कारावास। कानून में संशोधन इतना क्यों हुआ? जब आपकी नीयत सही थी शराबबंदी के लिए, जब आपने कानून बनाया कि यदि जहरीली शराब होगी और पता चल जाएगा, फिर उस दरोगा को वहाँ से डिसमिस कर दिया जाएगा, वैसे लोगों को फांसी की सज़ा दी जाएगी, जो जहाँ पे शराब, जहरीली शराब या फिर अनऑथराइज तरीके से शराब मिलेगा उनका घर सील कर दिया जाएगा। फिर इतना ढिलाई क्यों, किस वजह से? तो कहीं ना कहीं सरकार में बैठे हुए लोग सरकार के साथ मिल करके, माननीय मुख्यमंत्री जी को हम नहीं कहेंगे, अधिकारियों के मिली भगत से मिल करके शराब का गोरख धंधा bihar में हो रहा है।
जिस तरह से यात्रा का दौर bihar में फिर से चालू हो गया है, 2025 विधानसभा काफ़ी नज़दीक है चुनाव, जहां एक तरफ मुख्यमंत्री, दूसरी तरफ तेजस्वी, कांग्रेस कहाँ है? कांग्रेस तो कहीं दिख भी नहीं रही है।
बिल्कुल नहीं, कांग्रेस हमेशा जनता के साथ रही है। हमारे नेता आदरणीय राहुल जी पाँच हज़ार किलोमीटर का पदयात्रा किए, उसके बाद में आपको मणिपुर से लेकर के पूरे महाराष्ट्र तक उन्होंने यात्रा की। हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश जी किशनगंज से लेकर के गया तक किया। तो हमारा कार्यक्रम तो चल ही रहा है। स्मार्ट मीटर के खिलाफ पार्टी ने आंदोलन किया, तो ऐसा नहीं है कि यात्रा नहीं हो रहा है। मैं आदरणीय तेजस्वी जी का यात्रा, हम लोग उनके सहयोगी हैं, उनको सहयोग भी करते हैं और बहुत जल्द ही कांग्रेस पार्टी का भी कार्यक्रम तय होगा और हम लोग भी जनता के बीच जाएंगे और वर्तमान की सरकार की कमियों को उजागर करेंगे।
क्या लगता है फ़ायदा होगा जिस तरह से Nitish Kumar निकल रहे हैं, महिलाओं से मिले तो आप लोगों को लगता है फ़ायदा होगा यात्रा करेंगे?
बिल्कुल, पहला तो सबसे बड़ा मुद्दा है प्रशासनिक भ्रष्टाचार।
बिना चढ़ावा का कोई काम नहीं होता है। अभी आप कल परसों देखिए, एक सिपाही की बहाली के लिए एक दरोगा महिला ने उसे दस या पंद्रह लाख का उगाही किया है। तो कहीं ना आग कब लग, धुआं कब उठता है, कहीं ना कहीं आग लगती है। तो नौकरी, पैसा लाओ नौकरी पाओ, ये सिस्टम चल रहा है bihar में।
लेकिन वो तो लालू राज में चलते थे, ऐसा बोलते हैं सर इंडिया के लोग।
देखिए, कहने के लिए कुछ भी कहते हैं, लालू जी तो बदनाम थे, लेकिन यहाँ पर तो समझिए कि पूरे के पूरे घोटाला है। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप सुन रहे थे कांग्रेस के विधायक प्रतिमा दास का क्या कुछ कहना था। इस तमाम खबर News4Nation के साथ। नमस्कार।